भाइयों, आप सभी का Kheti Kisan यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज की जो हमारी जानकारी है वो sugar cane ring pit method पर है, यानी कि गन्ने की गोल गड्ढा विधि। दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में गन्ने की रिंग पिट मेथड पर पूरी जानकारी दूंगा। तो दोस्तों, अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही पास वाली घंटी जरूर दबा दें, जिससे खेती संबंधी आने वाली वीडियो की जानकारी आपको समय पर मिल सके। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसे ही देख सकते हैं, हम यहाँ पर ये रिंग पिट मेथड से यहाँ से इसमें गन्ने की बुआई करेंगे। और ये हमारा शुगर केन बड कटर है और शुगर केन चिप कटर भी इसको बोलते हैं। ये हमारे गोबर की सड़ी हुई खाद है और यहाँ पर ये हमारे गन्ने हैं, यानी कि बीज के लिए हमने गन्ना रख रखा है। तो अब हम इसको काट कर इसमें इसकी बुआई करेंगे। तो आपको इस वीडियो में पूरा दिखाऊंगा कि कैसे इसकी बुआई करनी चाहिए, कितनी गहराई रखनी चाहिए। तो पूरी जानकारी आपको आज इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों आपको मिलेगी। दोस्तों, पहले इसके अच्छे से गड्ढे की खुदाई कर लेते हैं, यानी कि जो हमारी चौड़ाई होती है डेढ़ फीट चौड़ाई कम से कम रखनी है आपको। डेढ़ फीट गड्ढे की चौड़ाई रखने के बाद आपको ये आपको ये डेढ़ ही फीट गहरा करना है। और डेढ़ फीट गहरा करने के बाद इसमें आपको गोबर की सड़ी हुई खाद डाल देनी है। जैसे कि अब हम इसमें गोबर की सड़ी हुई खाद डाल देते हैं। तो भाई साहब जी, सड़ी हुई गोबर की खाद डाल दीजिए आप इसमें। तो दोस्तों, दिखाऊंगा कि किस तरीके से इसकी बुआई करनी चाहिए आपको। और दोस्तों, इस तरीके से गन्ने की बुआई करने से आप इसमें डेढ़ सौ क्विंटल प्रति बीघा के हिसाब से आप इसमें उत्पादन ले सकते हैं। तो सारा का सारा इसमें गोबर आप इसमें डाल दीजिए। ये तो सारा का सारा आपको इसमें डाल देना है खाद, सड़ी हुई खाद। जैसे कि यहाँ पर भाई साहब जी धीरे धीरे से चारों तरफ इसमें अच्छे से मिलाकर डाल रहे हैं। और मिला के डालने के बाद दोस्तों, अब इसमें हमको गन्ने की बुआई करनी है। और जो हमें गन्ने की इसमें बुआई करनी है वो बड़ रखने है गन्ने के, यानी कि गन्ना कटा हुआ ऐसे नहीं रखना जैसे हम नॉर्मल तरीके से रखते हैं। दोस्तों, अब मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर शुगर केन बड कटर से गन्ने को कैसे काटा जाता है और कैसे इसकी बुआई करते हैं। तो आप देखते हैं जैसे कि यहाँ पर भाई साहब जी अब गन्ने की जो कटाई का कार्य अब शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, ये मशीन जो शुगर केन बड चिपर है, इससे गन्ने की आंख निकलती है। जैसे कि जो गन्ने का बीज का हिस्सा है वो ही कटेगा इससे। तो इस तरीके से ये हम इस इतने भाग ले लेते हैं हम इसको इस गन्ने के बीज से। तो जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर ये अब हमने शुरू कर दिया इसमें कार्य। तो जैसे कि ये देख सकते हैं यहाँ पर ये बड चिपर है, इसमें यहाँ पर ये दो ब्लेड लगे हुए हैं और बीच बीच में हमें यहाँ पर ये गन्ने की जो आँख होती है इसको रखना है। आँख रखने के बाद दोस्तों क्या करना है, देख सकते दो ब्लेड लगे हुए हैं यहाँ पर, गिल्ली टाइप का है, बहुत ही आसान है ये, इससे एकदम आसानी से बीज हमारा कट हो जाता है। और अगर दोस्तों आपको ये मशीन लेना चाहते हो आप हमें कमेंट करके बताएं। अगर इससे अलग कोई भी आपका सवाल है तो आप हमें कमेंट पर जरूर बताना और अन्य साथियों को ये वीडियो जरूर शेयर करना। अब मैं आपको इसकी पूरी विधि दिखाऊंगा कैसे इसकी हम यहाँ पर बुआई करेंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं हम यहाँ पर इसकी ऐसे कटाई कर देते हैं। कटाई करने के बाद दोस्तों देखिए ये दोनों हिस्से बराबर काटती है, यानी कि जो हमारे गन्ने के इधर से भी हमारा जो बड़े इधर से भी साफ काटती है उधर से भी। इसमें कोई भी यहाँ पर कोई भी ये नहीं है कि यहाँ भी ये फट जाएगा कट जाएगा, बिल्कुल जो हमारी गन्ने की आंखें हैं नम आंखें वो ही निकल कर बाहर आती है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये, तो इस तरीके से यहाँ पर ये निकल के आ देखे आ सक आ गई हैं। अब हमारा बीज ये तैयार हो, हो रहा है। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर, इस तरीके से आपको इसको काटना है। बहुत आसानी तरीके से कट जाता है दोस्तों ये, देख सकते हैं आप। तो इस तरीके से आप इसको चलाएं और आसानी से आपका बीज ये कट जाएगा। अब जैसे कि देख सकते हैं आप हमारे यहाँ पर ये बड तैयार हो चुके हैं। तो अब जब हमारे ये बड तैयार हो जाएंगे, अब इनके हम बुआई करके आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर हमारी जो शुगर केन जो हमारे बड कटर थे वो कट चुके हैं। अब हम इनकी बुआई करेंगे। अब बुआई करने का तरीका क्या है दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा। तो दोस्तों बुआई का जैसे कि हमने यहाँ पर ये इसमें मिट्टी अच्छे से डाल दी है, जो हमारी गोबर की खाद थी, इसको डालने के बाद आप इसमें हल्की मिट्टी भी डाल सकते हैं, ताकि इसमें मिट्टी होनी भी ज़रूरी है। जैसे कि आप देख सकते हैं हम इसमें इसमें हल्की मिट्टी डाल देते हैं। तो दोस्तों हल्की मिट्टी डालने के बाद इसमें हल्की सी बस ये आपके एक, एक से डेढ़ फीट गहरा आपका होना चाहिए ring pit method का जो गड्ढा होता है। और अब इसमें आप इन जो हमारा बड होता है आप इसे ट्रीटमेंट कर ले वेस्ट डिकम्पोजर से या किसी कार्बनडम जिम से आप इसका उपचार कर ले। उपचार करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, उपचार 10 से 15 मिनट का उपचार करने के बाद आपको यहाँ पर इस तरीके से रखनी है। देखो जो हमारी ये होती है ये वाली डोल, इससे आपको 3 इंच लगभग दो, कम से कम दो इंच, दो इंच आपको यहाँ पर रखनी है नज़दीक, इसके जड़ में भी नहीं रखनी। यहाँ पर एक हमने जैसे कि बड़ रख दिया। अब हम आपको सारे के सारे जितने हमारे बड़े ये लाइन से लगा के आपको दिखाएंगे किस तरीके से इनको रखा जाता है। तो ये आपको इससे इतनी दूर रखना है, फिर आपको ये यहाँ पर रखना है इतनी दूर। तो गोलाई के तरीके से आपको ये रखना है यहाँ पर दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ पर। फिर हमने यहाँ पर इसकी आंख जो रखनी है वो सीधी रखनी है। आपको जो उसका बड रखना है वो आपको सीधा रखना है, घुमा के नहीं रखना है बिल्कुल भी। तो दोस्तों ये हमारा ring pit method गन्ने की बुआई करने का तरीका पूरा कंप्लीट हो चुका है। इस तरीके से आप इसमें बड रख लीजिए। अब इसमें हम खाद डालेंगे, खाद डालने के बाद इसमें हम हल्की मिट्टी दे देंगे। तो अब मैं आपको दिखाऊंगा दूसरा तरीका, यानी कि आपको गड्ढे में आप अगर इस तरीके से कंची काट कर रख सकते हैं, यानी बड कटर से तो रख लीजिए। और इसका दूसरा तरीका भी आपको दिखाऊंगा, अगर आप इस तरीके से नहीं काट सकते, आपके पास आपकी पाटल है, आप उससे कितनी कितनी बड़ी कंची को आप काट कर रख सकते हैं, यानी कि बड़ को। अब मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों अब आपको क्या करना है, जैसे कि हमने यहाँ पर बड़ कटर इसमें पहले रखे थे, अब आपको दूसरे तरीके की कंची रखनी है। अगर आपके दूसरे तरह से, जैसे कि आप देख सकते हैं, आपको ये इस तरीके से रखनी है यहाँ पर, इस तरीके से आप इसकी बुआई करें। अगर आपके पास शुगर केन बड कटर नहीं है और आपके पास इसको काटने का है नहीं, तो आप अपनी पाठल या दांती से भी इस तरीके से इसको काट कर तैयार कर सकते हैं। जैसे कि हमने दोस्तों ये कर रहे हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो आपको इस तरीके से यहाँ पर ये इस तरीके से काटनी है। अब आपको ये यहाँ पर ऐसे रख देनी है।
तो दोस्तों देख सकते हैं अब हमारा यहाँ पर ये पूरा का पूरा सेटअप तैयार हो चुका है, यानी गन्ने की रिंग पिट मेथड से गन्ने की बुआई करने का। जो ring pit method से गन्ने की बुआई करते हैं वो इस तरीके से करते हैं। अब इसके बाद हम इसमें हल्की सी मिट्टी डाल देंगे। मिट्टी डालने के बाद इसमें दोस्तों पहले खाद डाला जाएगा। खाद डालने के बाद उसके ऊपर मिट्टी, मिट्टी के बाद इसमें हल्का सा पानी दे दिया जाएगा। तो, तो दोस्तों आपको क्या करना है, इसमें खाद डाल देना। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर ये हमारे पास एनपीके की मात्रा है, हमने इसमें एनपीके और इसमें हम थोड़ी सी नाइट्रोजन के साथ इसमें मिलाकर आपको इस तरीके से डाल देनी है। यानी कि एक गड्ढे में आपको 100 ग्राम डाल देना है। 100 ग्राम खाद डालने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, अब आप इसमें मिट्टी डाल दीजिए। मिट्टी डालने का मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों अब इस तरीके से आप इसमें हल्की हल्की मिट्टी डाल दीजिए। तो दोस्तों इस तरीके से आप तैयार कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर अब हमने इसमें कंची डालने के बाद इसके ऊपर हमने मिट्टी डाल दी और हमारा ये रिंग पिट मेथड गन्ने की बुआई करने का कार्य कंप्लीट हो गया। तो दोस्तों अगर आपकी इससे संबंधी कोई भी अगर जानकारी आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। और दो, दोस्तों इसी प्रकार एक नए वीडियो और नई जानकारी में हम आपको जल्दी मिलते हैं और एक नई विधि के साथ। तो दोस्तों तब तक के लिए जय जवान जय किसान।